दोस्तों android जो है वो बहुत लंबे समय से मार्केट के अंदर है और देखा जाए तो उसके अंदर कई सारे चेंजेस आए हैं और फ्यूचर जो android का वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लगता है। लेकिन सबसे पहले बात करें कि android की जो शुरुआत थी ना वो टेक्निकली एप्पल के आईफोन से भी पहले से थी, यानी कि 2003 से android देखने को मिल रहा था, जिसके अंदर शुरुआती दिनों में इसे बनाया गया था डिजिटल कैमरास के लिए, जिसके अंदर एक ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे क्रिएट किया जा सके। लेकिन जब 2007 में एप्पल का आईफोन आता है फ़र्स्ट तो वहाँ पे ओपन हैंडसेट अलायंस क्रिएट की जाती और देखा जाता है कि android जैसा एक main stream operating system create किया जा सके, जिसे बाकी सारी कंपनीज़ भी आपस में यूज़ कर सके, क्योंकि डेफिनेटली एप्पल के आईफोन ओएस पे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों की नज़र बनी हुई थी। और ये देख के android क्रिएट होता है और 2008 में पहला android का फ़ोन HTC ड्रीम G1 देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही था। लेकिन android को जो क्लियर सक्सेस मिली थी, जो वर्जन के अंदर चेंजेस आए थे, वो 1.5 से आए थे, जब ऑन स्क्रीन कीबोर्ड और वीडियो रिकॉर्डिंग जैसे फीचर्स को इंटीग्रेट किया गया। और शुरुआती दिनों में जो android का वर्जन जो शुरू में पॉपुलर होना शुरू हुआ था, वो android 2.2 या 2.3 जिंजर ब्रेड थे, वो थे। क्योंकि उस जमाने में उसके अंदर इंप्रूवमेंट आए थे, चीज़ों में बदलाव आए थे और धीरे धीरे चीज़ें स्टेबलाइज यहाँ पर हो रही थी, जिसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस में चेंजेस वगैरह देखने को मिलना शुरू हो चुके थे। लेकिन इसके बाद android 3.0 बहुत ही यूनिक ऑपरेटिंग सिस्टम निकल के आता है, क्योंकि 2010 में आईपैड आ गया था और इससे लड़ने के लिए एक्सक्लूसिवली एक वर्जन उन्होंने बनाया जिसे सिर्फ़ टैबलेट के लिए डिज़ाइन किया गया था और 3.0 हनीकॉम्ब सिर्फ़ टैबलेट तक देखने को मिला। लेकिन कहानी में मज़ा तब आता है जब क्रीम सैंडविच आता है 4.0 का और 4.4 किटकैट तक जाता है। देखो 4.0 वाली सीरीज़ थी वो काफ़ी अच्छी थी, क्योंकि यहाँ पे गूगल के नेक्सस मोस भी देखने को मिल रहे थे, हेलो यूआई देखने को मिलता था और अलग अलग प्रोजेक्ट्स को इंटीग्रेट किया जा रहा था, जिस कारण से फ़ोन को स्मूथ और बेटर यहाँ पर बनाया जा सके। लेकिन android में जो one of the biggest shift यहाँ पर आपको देखने को मिला था वो था 5.0 लॉलीपॉप से, जब यहाँ पे android के अंदर नया Material Design को लेकर आए थे, यानी कि जो मटेरियल यूआई होता है वो आपको देखने को मिला था। और मटेरियल यूआई की खास बात ये थी कि इसके अंदर आपको जो आज android का देखने को मिलता है ना वर्जन जैसा एक्सपीरियंस आज है, इन सब की शुरुआत तभी हुई थी यहाँ पे। और android 5.0 की खास बात इधर ये भी थी कि one of the buggiest Android UI था, यानी कि इसके अंदर android के अंदर बहुत सारे बग्स और जिन जिन फ़ोन में अपडेट आया था इसका कई फोन्स में दिक्कत आई थी। फिर बाद में जब मार्शमेलो 6.0 आया तब जाके धीरे धीरे चीज़ें सॉल्व हुई और फिर 8.0 9.0 तक आते आते android के अंदर स्टेबिलिटी आई और जो ओरियो आया था, पाई आया था, यहाँ पे android में जो आज के फीचर्स होते हैं, चाहे सिक्योरिटी के फीचर्स के बारे में बात करें, प्राइवेसी फीचर, परमिशन वाले फीचर्स के बारे में बात करें, जो बेसिक चीज़ें रहती वो इंटीग्रेट की गई थी। इवन फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी यहाँ पर इंटीग्रेट कर दिया गया था, जिस कारण से लोगों को एक अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल सके android के अंदर। और तो और android के अंदर यहाँ पे अपडेट्स को भी ज़्यादा बेटर तरीके से किया जा सके, यहाँ पर भी अलग अलग कई प्रोजेक्ट को तैयार किया गया था, जिस कारण से आप है ना पूरे मोबाइल फ़ोन के अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है, उसे मॉड्यूल के हिसाब से पार्ट्स में अपडेट किया जा सके। इवन यहाँ पे यह भी इंट्रोड्यूस किया गया था कि एक बार मोबाइल फ़ोन में अपडेट आएगा, बैकएंड में पूरा इंस्टॉल हो जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पे नए android के वर्जन को यूज़ कर पाएँगे सिर्फ़ एक रीबूट करके। इस तरीके की काफ़ी सारी चीज़ें आई थी। और देखा तो वही एक जमाना था जब मार्केट में android के नई नई डायरेक्शन ऊपर हो रहे थे। One of the crazy direction था android वन प्रोग्राम का, जिसे आज के समय लगभग 10 साल से ज्यादा हो चुके हैं। लेकिन एंड्रॉइड वन के साथ खास बात सिंपल सी ये थी कि यहाँ पे गूगल सॉफ्टवेयर बनाएगा और कंपनी यहाँ पे हार्डवेयर बनाएगी। ये प्रोजेक्ट बहुत जबरदस्त था, लेकिन गूगल का फोकस यहाँ पे पिक्सल फोन्स के ऊपर चला गया, जिस कारण से गूगल ने अपने एंड से ही एंड्रॉइड वन को बंद कर दिया। लेकिन देखा है तो ये one of the best program था जो एंड्रॉइड की जो दुनिया थी ना उसे पूरी तरीके से बदल सकता था। लेकिन कई सारी कंपनीज चाहती थी कि हम भी ऐसा फोन बनाए, लेकिन गूगल ने पीछे से हाथ खींच लिया, तो अब एंड्रॉइड वन तो बिल्कुल यहाँ पे खत्म हो चुका है। सिमिलरली एंड्रॉइड गो भी यहाँ पे शुरू किया गया था, जो बजट फोन्स के लिए शुरू किया था, यानी कि जिन फोन के अंदर हार्डवेयर अच्छा नहीं है, एप्स बहुत ज्यादा स्लो देखने को मिलती है, प्रोसेसर अच्छा नहीं है, वहां पे एक लाइट वर्जन क्रिएट करो वो दो जीबी कम रैम में भी यहाँ पर चल जाए। इस वजह से एंड्रॉइड का गो वर्जन निकाले गए, यानी कि हर एंड्रॉइड वर्जन का एक नॉर्मल वर्जन होता था और एक छोटा लाइट वर्जन होता था। ये चीज भी मार्केट में इतनी ज्यादा सक्सेसफुल रही नहीं, क्योंकि मार्केट में लोग धीरे धीरे महंगे फोन के ऊपर जाने लगे और जो प्रोसेसर थे वो भी आठ दस हजार में अब इतने पावरफुल हो चुके हैं कि उन्हें बिल्कुल ही लो लेवल एंड्रॉइड को चलाने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। इसलिए लाइट वर्जन, गो वर्जन, वो भी चीजें आनी चली। लेकिन देखा है तो एंड्रॉइड के अंदर one of the major shift जो आया था सबसे बड़ा, इसके बाद वो आया था एंड्रॉइड 12 के साथ, जब यहाँ पे मटेरियल यू को यहाँ पे लेकर आए। मटेरियल यू एक रिफ्रेशिंग डिजाइन था, पूरी तरीके से इंटरफेस को चेंज किया गया था और एक अलग एक्सपीरियंस देने की कोशिश की गई थी। और आज के समय में 90% जो यूआई मार्केट में देखने को मिलते हैं ना, कहीं ना कहीं मटेरियल यू से ही इन्होंने कहीं ना कहीं डायरेक्शन यहाँ पर लिया है। लेकिन एक बात मैंने यहाँ पर नोटिस करी कि मटेरियल यू जो आया था एंड्रॉइड 12 में, तो एंड्रॉइड 12 भी यहाँ पे काफी ज्यादा बग्स के साथ आया था, क्योंकि कई सारे फोन्स के अंदर दिक्कतें आई थी जब ये अपडेट आया था। तो हाँ, ये भी एक प्रॉब्लम थी जिसे आगे चल के android 13 वगैरह में सॉल्व किया गया। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे एंड्रॉइड 12 के साथ एक और अच्छी बात हुई थी कि इसे फोल्डेबल के हिसाब से ऑप्टिमाइज किया गया था, क्योंकि अब मार्केट में धीरे धीरे फोल्डेबल फोन भी बढ़ने लगे थे, लेकिन अभी भी मार्केट का एक छोटा सा हिस्सा यहाँ पर है। लेकिन अब फोल्डेबल हो गया, टैबलेट हो गया, इवन वॉचेस हो गई, हर जगह यूआई को यहाँ पे सिमिलर रखा था। इसके बाद अगर हम बात करें android 15 तक आते आते, तो android 15 तक यहाँ पे चेंजेस जो सबसे ज्यादा हुए ना वो हुए एआई के अंदर। जैसे कि गूगल ने अपनी जेमिनाई एआई का इंटीग्रेशन किया है, जिसके अंदर जेमिनाई लाइव को लेकर आए हैं और आज के समय में सैमसंग के साथ मिलकर जेमिनाई के दूसरे फीचर्स को भी प्रमोट कर रहे हैं, जैसे कि सर्कल टू सर्च को बेटर बनाया है कि गेम के अंदर आप सर्कल टू सर्च यूज कर सके, या फिर बात करें आप जेमिनाई ऐप को ना इंटीग्रेट कर सकते हैं सैमसंग की बिल्ट इन ऐप के साथ, यानी कि जेमिनाई जो रहेगी अभी इंडिविजुअल काम नहीं करेगी, ये ओएस और दूसरी ऐप के साथ भी काम करेगी, जिससे आपको बेटर डेटा यहाँ पे प्रोसेस किया जा सके। ये भी एक डायरेक्शन है जिस समय एंड्रॉइड यहाँ पे बढ़ रहा है। और इवन देखा जाए तो एंड्रॉइड का जो 16 आए यहाँ पे मटेरियल एक्सप्रेसिव लेकर आए, जो बहुत ही ज्यादा यूनिक और फ्रेश यूआई लगता है और एक ब्रीद ऑफ फ्रेश एयर लगता है, क्योंकि काफी लंबे समय से वही बोरिंग हो रहा था। तो उन्होंने डिजाइन और यूआई में 2-3 साल में अगर चेंजेस कर रहे हैं तो काफी अच्छी बात है। और इस बार अच्छी बात है कि जहां एंड्रॉइड 5 और एंड्रॉइड 12 में बग्स ज्यादा थे, एंड्रॉइड 16 इतना ज्यादा बगी अभी तक तो नहीं है जितना हमने टेस्ट किया। आने वाले समय में सच्चाई पता चलेगी जब बाकी कंपनीज के ऊपर अपडेट वगैरह निकालेंगे, लेकिन वो भी एक नयापन यहाँ पर निकल कर आया। तो ये सारी कहानी होती है बेसिक एंड्रॉइड की, लेकिन एंड्रॉइड है ना सिर्फ यहाँ तक रुका नहीं। इसके साथ ही बात करें एंड्रॉइड का ही वर्जन निकल कर रहा है Wear OS, जिसे उन्होंने स्मार्ट वॉचेस के लिए निकाला, जिसकी वॉचेस पॉपुलर है।
आज के समय में Wear OS के अंदर मटेरियल थ्री एक्सप्रेसिव भी देखने को मिलता है, प्लस जो जेमिनाई एआई गूगल ने बनाई है उसका इंटीग्रेशन भी देखने को मिलता है। और देखा जाए तो ये काफी ज्यादा एडवांस हो रहा है और आज के समय बैटरी भी कम ले रहा है और यहाँ तक कि गूगल के प्ले स्टोर वगैरह इन सब का सपोर्ट अपने अंदर ला रहा है, यानी कि स्मार्ट वॉचेस के लिए भी काफी सक्सेसफुल ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसके साथ ही android का देखा तो एक और काफी जगह हिट रहा है मोबाइल फोन के अलावा, और वो रहा है टीवी स्पेस में। आज के समय में जो दुनिया का मोस्ट पॉपुलर टीवी ओएस है वो android टीवी ओएस है। अब android टीवी ओएस की कहानी बहुत अलग है। यहाँ पे जो लेटेस्ट android टीवी ओएस है ना, उसका नाम है android टीवी ओएस 14। और हाँ, आपने सही सुना है, 14 है, 15 तो गूगल ने निकाला ही नहीं, उसे स्किप करके सीधे 16 पर यहाँ पर जा रही है। अब बेसिक बात यह है कि गूगल को भी पता है android टीवी के अंदर वो इतने ज्यादा चेंजेस नहीं कर सकते, वो बैक एंड में चेंजेस करते हैं जिसके अंदर अब वो एआई वगैरह को इंटीग्रेट कर रहे हो, जो android टीवी ओएस 16 में आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। लेकिन अभी तक सारी की सारी चीजें उन्होंने एक स्टेप पीछे ली थी और उसको उन्होंने बेसिक फंक्शनलिटी के हिसाब से बनाया था। और यूआई देखा तो उसके अंदर भी कई सालों से कोई चेंजेस नहीं हुआ, वैसा का वैसा चल रहा है। इवन जो गूगल टीवी भी हम बात करते हैं, ये भी android टीवी ओएस के ऊपर सिर्फ एक लॉन्चर ही उन्होंने लगाया, तो हाँ इसके अंदर भी कोई चेंजेस नहीं है। एक अच्छी बात और खराब बात दोनों इसके साथ। अच्छी बात है कि मेजोरिटी टीवी तक चल जाता है और कई सारे टीवी जो दस बारह हजार के आते हैं ना, वहां पर भी android टीवी ओएस आपको देखने को मिल जाता है। प्रॉब्लम इसमें ये आती है कि बजट टीवीज में हार्डवेयर अच्छा होता नहीं, इसमें लैग, हैंग और इश्यूज बहुत ज्यादा आते हैं। तो वो एक चीज है जिसे गूगल android के साथ फ्यूचर में धीरे धीरे सॉल्व कर सकता है, लेकिन ये मार्केट में काफी ज्यादा सक्सेसफुल रहा है। इसके बाद जो अगला ओएस के बारे में बात करते हैं वो android का ऑटो आता है। देखो android का जो ऑटो आता है ना, ये यहाँ पे बात है कि आपके मोबाइल फोन से ही चलता है। मोबाइल फोन में android ऑटो का फीचर होना चाहिए, तो वायर या वायरलेस आपका जो कार का जो इंफोटेनमेंट सिस्टम होता है ना, वहां पे आप गूगल की एप्स वगैरह कुछ यूज कर सकते हो, नेविगेशन और म्यूजिक सिस्टम वगैरह यूज कर सकते हो, प्रॉपर android का एक सपोर्ट आ जाता है वहां पे, लेकिन चलता ही आपके मोबाइल फोन के थ्रू है। लेकिन जो दूसरा सबसे बड़ी चीज इन्होंने यहाँ पे करी, गूगल ने कहा android का ऑटोमोटिव ओएस बनाना, यानी कि एक कार के अंदर प्रॉपर आपको android पावर्ड ओएस देखने को मिल रहा है, जिसके अंदर गूगल की सर्विसेज, प्ले स्टोर, मैप्स, गाने, ये सारी चीजों आप इंजॉय यहाँ पे कर पाओगे। सिंपल सी बात इधर मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे मोबाइल फोन की पेयरिंग की जरूरत नहीं है, प्रॉपर ओएस चल रहा है। हालांकि ये लग्जरी और प्रीमियम कार्स में आ रहा है और बाहर आ रहा है, इंडिया में अभी इतना ज्यादा आया नहीं है। अगली इंपॉर्टेंट चीज जिसपे गूगल फ्यूचर में काम कर रहा है और android का एक फ्यूचर डायरेक्शन यहाँ पे शोकेस कर सकते हैं, वो है android का एक्सआर। android एक्सआर का जो कोई भी प्रोडक्ट है वो मार्केट में अभी तक नहीं आया, लेकिन इसका जो गेमिंग चेंजर फीचर है वो काफी कमाल के, यानी कि ये हेडसेट के अंदर भी काम करेगा, आपके ग्लासेस के अंदर भी काम करेगा, ये उन ग्लासेस में भी काम करेगा जहां पे एआर नहीं होगा, और वहां पर भी काम करेगा जहां पे आपको एक्सआर भी देखने को मिलेगा। ये भी एक चीज है जो android का एक फ्यूचर यहाँ पे डिफाइन करेगी। और देखिए मार्केट में धीरे धीरे इस तरीके से गूगल यहाँ पे आगे बढ़ेगी कि ये गूगल की वन ऑफ द प्रायोरिटी हो जाएगा। देखो एक सिंपल सी बात है कि गूगल मल्टीपल प्रोजेक्ट शुरू करती है, मल्टीपल चीजों पे काम करती है, और मान लीजिए गूगल ने दस चीजें यहाँ पर करी तो सिर्फ दो ही ऐसी चीज होंगी जो यहाँ पे उसकी सक्सेसफुल होती है, बाकी हर चीजें बिल्कुल ही फेलियर हो जाती है, बिल्कुल ही बंद हो जाती है, इसलिए वो मार्केट से हटा देते हैं। लेकिन ये android उनका एक ऐसा सक्सेसफुल प्रोजेक्ट रहा जो कई सालों से आगे है और इसी android ने उन्हें लीड दी ग्लोबल मार्केट के अंदर कि वो गूगल को प्रमोट कर सके, गूगल की सर्विसेज प्रमोट कर सके, जिस वजह से android इतना ज्यादा निकल पाया। और ये खास बात रहती है आपके android की। और आने वाले समय में चाहे एआर हो गया, एक्सआर हो गया, वहां के लिए android को डेवलप किया जा रहा है, जेमिनी को एआई के लिए इंटीग्रेट कर रहे हैं, वॉचेस के अंदर Wear OS को इंटीग्रेट कर रहे हैं, यहाँ तक कि cars के लिए भी ओएस और टीवी के लिए भी बना रहे हैं। यानी कि काफी अलग टाइप का ओएस काफी अच्छे तरीके से यहाँ पे बना है। देखने वाली बात है कि आने वाला फ्यूचर यहाँ पर क्या रहता है और किस तरीके से जो android के साथ होता है और आपको क्या नई चीजें देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों यार ये थी यहाँ पर कहानी android की। आप लोग android को कब से यूज कर रहे हो नीचे कमेंट बताओ। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.